हेलो दोस्तों, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बिहार के तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे। तो फटाफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। आज की पहली खबर, 1312 हेड कांस्टेबल की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। जी हां, बीएसएफ ने हेड कांस्टेबल के 1312 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। इच्छुक अभ्यर्थी ऑफिशियल वेबसाइट rectt.bsf.government.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बीएसएफ में हेड कांस्टेबल पदों के लिए 12वीं पास अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती में कुल 1312 रिक्तियां हैं, जिनमें से 982 पद हेड कांस्टेबल के लिए और शेष 330 रिक्तियां हेड कांस्टेबल पदों के लिए है। बीएसएफ की इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन का लिंक 21 अगस्त 2022 से एक्टिव हो चुका है। अभ्यर्थी अब 19 सितंबर 2022 तक आवेदन कर सकेंगे। बड़ी खबर, पटना में नौकरी के लिए प्रदर्शन कर रहे टेट पास बेरोजगारों पर बरसाई गई लाठियां। जी हां, बिहार की राजधानी पटना में कल बीटेट पास शिक्षक अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया। डाक बंगला चौराहे पर अफरा तफरी का माहौल बन गया। प्रदर्शनकारी शिक्षक अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर डटे हुए थे। उनका कहना था कि 7वें चरण के शिक्षक नियोजन की विज्ञापित निकले बगैर वे वापस नहीं जाएंगे। पुलिस के पदाधिकारी और पटना सदर एसडीएम उन्हें समझाने में लगे थे। इसी बीच मौके पर तैनात एक पदाधिकारी ने एक प्रदर्शनकारी की लाठियों से पिटाई कर दी। उनके साथ सुरक्षा में तैनात सिपाहियों ने भी सड़क पर गिरे अभ्यर्थियों को लाठी से पीटा। डाक बंगला चौराहे पर दंडाधिकारी के रूप में तैनात ADM law and order KK Singh ने उस अभ्यर्थी की पिटाई की। एक साथी की पिटाई से प्रदर्शनकारी जब और ज्यादा उग्र होने लगे, केके सिंह को वहां से हटा दिया गया। उनके जाने के बाद सदर एसडीएम डाक बंगला पहुंच गए। जानकारी के लिए बता दें कि सोमवार को लगभग 5000 से ज्यादा शिक्षक अभ्यर्थी डाक बंगला चौराहे पर प्रदर्शन कर रहे थे। प्रदर्शनकारियों का जत्था सचिवालय की ओर बढ़ रहा था, जिसे इनकम टैक्स के पास रोक दिया गया। उसके बाद अभ्यर्थी डाक बंगला पर आकर सड़क पर बैठ गए। इसी दौरान एक की पिटाई की गई। तो वहीं बड़ी खबर, तिरंगा के लिए छात्र को लठियाने वाले एडीएम के खिलाफ एक्शन लेगी नीतीश सरकार, तेजस्वी के फोन पर जांच हुआ शुरू। जी हां, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव ने पटना में शिक्षक अभ्यर्थी पर हुए लाठीचार्ज को अफसोसजनक बताया है और कहा कि घटना की जानकारी मिलते ही जिला अधिकारी से बात की है और उन्हें कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। पटना के जिलाधिकारी ने तत्काल जांच के लिए आदेश जारी कर दिया है। जिलाधिकारी के निर्देश पर पटना सेंट्रल एसपी और उप विकास आयुक्त के नेतृत्व में जांच कमेटी गठित की गई है। कहा कि एडीएम ने खुद लाठीचार्ज क्यों किया, ऐसी क्या नौबत आ गई थी, इसकी जांच की जा रही है। दोषी पाए जाने पर संबंधित अधिकारी पर कार्रवाई होगी।
बड़ी खबर, पटना के सारे इलाकों में धारा 144 लागू, 23 से 25 अगस्त तक नहीं कर सकेंगे धरना प्रदर्शन। जी हां, राजधानी पटना में सोमवार को हुए हंगामे के बाद जिला प्रशासन ने सख्ती बरतनी शुरू कर दी है। अगले 3 दिनों तक पटना सदर इलाकों के प्रतिबंधित क्षेत्रों में धारा 144 लागू कर दी गई है। इसमें डाक बंगला चौराहा, गांधी मैदान, बेली रोड और बोरिंग रोड के इलाके आएंगे। जानकारी के अनुसार गर्दनी बाग के चिन्हित स्थल को छोड़कर अन्य जगहों पर धरना प्रदर्शन एवं जुलूस को प्रतिबंधित कर दिया गया है। लगाई गई धारा 144 अगले 3 दिनों यानी 23 से 25 अगस्त तक प्रभावी रहेगी। वहीं बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने कहा, नौकरी के बदले लाठियों से पिटवाना शुरू कर दिए नीतीश कुमार। जी हां, पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने 7वें चरण के शिक्षक भर्ती की मांग करने वाले छात्रों पर लाठीचार्ज की कड़ी निंदा की है। बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने कहा कि शिक्षक नियुक्ति में विलंब के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सीधे जिम्मेदार है। सुशील मोदी ने कहा कि नीतीश कुमार 15 साल से मुख्यमंत्री है और शिक्षा विभाग लगातार उनकी पार्टी जदयू के पास रहा है, इसीलिए उन्हें अपनी नाकामी स्वीकार करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि छात्रों की जायज मांग को अविलंब पूरा करने के बजाय नीतीश सरकार ने नौकरी मांगने वाले छात्रों की पिटाई कराई है। जिस एडीएम ने यह बर्बरता की है उसे निलंबित किया जाना चाहिए। मोदी ने कहा कि कारतूस प्रेमी नए शिक्षा मंत्री 20 लाख लोगों को नौकरी देने का वादा करते हैं, जबकि शिक्षक की नौकरी मांगने वालों पर डंडे बरसाए जाते हैं। बड़ी खबर, बाढ़ बारिश से 6 राज्य बेहाल। राजस्थान में 200 और एमपी में 50 डैम ओवरफ्लो। प्रयागराज में 50,000 छात्रों का पलायन। पटना में घाट डूबा। जी हाँ, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हिमाचल और बिहार में पिछले 48 घंटों से भारी बारिश हो रही है। राजस्थान में 200 और मध्य प्रदेश में करीब 50 छोटे बड़े डैम ओवरफ्लो हो गए हैं। उत्तर प्रदेश में गंगा खतरे के निशान के ऊपर बह रही है और बिहार में ये खतरे के निशान के करीब है। हिमाचल प्रदेश में फ्लैश फ्लड और लैंडस्लाइड के 36 घटनाओं में 22 लोगों की जान चली गई है। वहीं बारिश से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच सड़क संपर्क टूट गया है। इधर राजस्थान के टोंक, बूटी, कोटा में शहरों में सड़क पर कई फीट पानी भर गया है। इन सभी राज्यों में मंगलवारों के लिए भी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, यानी अगले 48 घंटे से बारिश से राहत मिलने के आसार नहीं है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहाड़ी इलाकों में बारिश के चलते बिहार के कई जिलों की नदियां उफान पर है। नदियों के किनारे बसे गांवों को अलर्ट जारी किया गया है। कई जिलों में गंगा खतरे के निशान के करीब पहुंच गई है। पिछले 24 घंटे में पटना समेत कई जिलों में बारिश के चलते मौसम में राहत मिली है। पटना में सोमवार को भी भारी बारिश हुई। वहीं मौसम विभाग ने 20 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। अगले 24 घंटे में तेज हवा और बिजली गिरने की आशंका है। मौसम विभाग लोगों को सावधान और सतर्क रहने की सलाह दी है।
बड़ी खबर, बीएड में सीटें नहीं भरने पर स्लाइड अप मौका दिया जाएगा, कुलपति का ऐलान। जी हाँ, सीईटी बीएड में नामांकन के लिए काउंसलिंग शुल्क जमा करने की तिथि 22 से बढ़ाकर 25 अगस्त तक कर दी गई है। इन छात्रों को 26 अगस्त तक नामांकन करा लेना है। नोडल विश्वविद्यालय ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा के कुलपति प्रोफेसर SP Singh ने बताया कि पहले राउंड में कितना नामांकन होता है यह देखा जाएगा। सीटें अगर नहीं भरेगी तो छात्रों को स्लाइड अप का मौका दिया जाएगा। फिलहाल पहले मेगा सूची के आधार पर नामांकन चलेगा। एक सीट पर 3 छात्र सफल हुए हैं। प्रथम सूची में 37,200 अभ्यर्थियों महाविद्यालय संस्थानों में नामांकन के लिए सीट आवंटित की गई है। इसमें अब तक 20,015 अभ्यर्थियों ने आवंटित महाविद्यालय संस्थान को स्वीकार कर आंशिक शुल्क के रूप में 3,000 रुपये जमा किए हैं। बड़ी खबर, राज्यपाल फागू चौहान और सीएम नीतीश की मुलाकात, बिहार के 2 यूनिवर्सिटी में नए वाइस चांसलर। यह राज्यपाल सह कुलाधिपति फागू चौहान ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के परामर्श के बाद 2 विश्वविद्यालय में नए कुलपतियों को नियुक्त किया है। वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा के कुलपति के रूप में प्रोफेसर शैलेंद्र कुमार चतुर्वेदी तथा तिलका मांझी विश्वविद्यालय भागलपुर के कुलपति के रूप में प्रोफेसर जवाहर लाल की नियुक्ति की गई है। अगली बड़ी खबर, प्रतिपक्ष मेले की तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे सीएम नीतीश, कहा गया में साल भर मिलेगा तर्पण के लिए फाल्गु नदी का जल। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि गया के फाल्गु नदी में प्रतिपक्ष मेला की अवधि के साथ साथ साल भर यहां तीर्थ यात्रियों के लिए जल की उपलब्धता रहेगी। फाल्गु नदी में बने रबड़ डैम परियोजना की प्रगति का उन्होंने जायजा लिया और पदाधिकारियों को कई निर्देश दिया। सीता कुंड का निरीक्षण करते हुए मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि रबड़ डैम से इस कुंड को जोड़ने के लिए मार्ग का निर्माण कराए। बड़ी खबर, भारत पाकिस्तान क्रिकेट मैच की कमेंट्री करेंगे बिहार के अभिषेक सानू। जी हां, भागलपुर के अभिषेक सानू एशिया कप में दुबई से भारत पाकिस्तान क्रिकेट मैच की कमेंट्री करेंगे। यह पहला मौका होगा जब अभिषेक सीधे स्टेडियम के कमेंट्री बॉक्स से आवाज का जादू बिखरेंगे। नारायणपुर प्रखंड से भरमनपुर गांव के रहने वाले युवक इससे पहले स्टूडियो में बैठकर कमेंट्री करते थे। आईसीसी से मान्यता प्राप्त चार नेटवर्क के लिए वह अपनी आवाज देंगे। कुछ दिनों में वह दुबई के लिए फ्लाइट पकड़ेंगे। एशिया कप 27 अगस्त से 11 सितंबर के बीच दुबई में खेला जाएगा। भारत पाकिस्तान का मैच 28 अगस्त को है। पूरे एशिया कप के दौरान वह कमेंट्री करते नजर आएंगे। बड़ी खबर, महंगाई और अग्निपथ योजना पर पटना में पप्पू यादव के जाप हल्ला बोल पर लाठीचार्ज। जी हां, राजधानी पटना में सोमवार को महंगाई, खाद्य पदार्थों पर बढ़ी जीएसटी, अग्निपथ योजना और बेरोजगारी के खिलाफ जन अधिकार पार्टी ने राजभवन मार्च निकाला। जाप प्रमुख पप्पू यादव के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ताओं ने नीतीश सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की।
नारेबाजी करते हुए कार्यकर्ता जब डाक बंगला चौराहा पहुंचे तो पुलिस ने उसके साथ नोकझोंक हो गई। मामले को बिगड़ता देख पुलिस ने पहले तो वाटर कैनल का इस्तेमाल किया, फिर उसके बाद लाठीचार्ज कर दिया। इस दौरान पप्पू यादव ने पीएम मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि 2024 के चुनाव में हमें हिटलर मोदी से मुक्ति चाहिए। अगर किसानों को दोगुनी एसएसपी देनी है तो मोदी से सत्ता वापस लेनी होगी। अग्निवीर योजना देश के युवाओं के लिए अभिशाप की तरह है। बिहार में अब 7 दिनों में मिलेगा चरित्र प्रमाण पत्र, देरी पर सरकार सख्त, उठाया गया यह कदम। जी हां, बिहार में अब आम लोगों को चरित्र प्रमाण पत्र जारी करने में देरी करने या अटकाने वाले पदाधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। पुलिस महकमे से जुड़ी SCRB के DIG को इसके समुचित मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। साथ ही पुलिस मुख्यालय ने इसे लेकर सभी जिलों को सख्त निर्देश भी जारी किया है। साथ ही थाना स्तर पर इस आदेश का पालन पूरी शिद्दत से करने के लिए कहा गया है। सूबे में चरित्र प्रमाण पत्र की सेवा को RTPS में शामिल किया गया है। इसमें निर्धारित समय सीमा 7 के अंदर आवेदक को प्रदान करना देना है, परंतु थाना समेत अन्य स्तर के पदाधिकारियों और कर्मियों की लापरवाही के कारण ये सूचनाएं समय पर नहीं मिल पाती है। इस मसले के समाधान को लेकर गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद, सचिव जितेंद्र श्रीवास्तव, विशेष सचिव विकास वैभव समेत अन्य अधिकारियों की एक विशेष समीक्षा बैठक हुई थी। इसके बाद सभी जिला को यह निर्देश दिया गया कि वे चरित्र प्रमाण पत्र जारी करने में देरी करने के लिए दोषी पदाधिकारी या कर्मियों को चिन्हित करें और उनके खिलाफ कार्रवाई करें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में अब तक चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने के लिए 9,57,000 आवेदन प्राप्त हो चुके हैं, जिसमें से करीब 2,67,000 लंबित है। खबर, मिथिलांचल मखाना को मिला जीआई टैग, खुशी से झूम उठा मिथिलांचल। जी हां, केंद्र सरकार ने मिथिला मखाना को जियोग्राफिकल इंडिकेशन यानी कि जीआई टैग से सम्मानित किया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट करके कहा कि मिथिला मखाना जीआई टैग में पंजीकृत हो गया है। इससे मिथिला क्षेत्र के 5 लाख किसानों को लाभ मिलेगा और कमाई भी अधिक हो सकेगी। बता दें कि मिथिला के मखाना को मिथिला मखाना नाम से जीआई टैग मिलने की सूचना से लोगों में हर्ष है। शनिवार को सोशल मीडिया पर यह खबर फैलते ही लोग एक दूसरे को फोन कर इसकी जानकारी लेने लगे। मिथिला के लोगों को लंबे समय से इसका इंतजार था। और बिहार के 2 लाख से ज्यादा छात्राओं के लिए अच्छी खबर, सरकार बैंक अकाउंट में भेजेगी 10,000 रुपये। जी हां, वर्ष 2021 के इंटर परीक्षा में प्रदेश भर से 5,24,156 छात्राएं सफल हुई थी। इनमें से 3,10,000 को प्रोत्साहन राशि मिल चुकी है। शेष 2,08,000 को मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना का लाभ इसीलिए नहीं मिल पाया है क्योंकि उनका आवेदन पोर्टल पर उपलब्ध नहीं हो पाए थे। अब शिक्षा विभाग प्रोत्साहन राशि से वंचित छात्राओं को जल्द योजना का लाभ दिलाने जा रहा है। राशि स्वीकृत के लिए वित्त विभाग को प्रस्ताव भेजा गया है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत इंटर पास करने वाले अविवाहित छात्राओं को 10-10 हजार रुपये देने का प्रावधान है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने योजना से वंचित छात्राओं को राशि भुगतान की प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।